हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे Indian coast guard Navik GD के बच्चों के लिए मैथ्स के एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को। और आज का हमारा चैप्टर होगा परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन। यह परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन का लेक्चर नंबर 2 है। इससे पहले हमने आपके लिए एक और भी लेक्चर्स को दिए हैं, तो जिन्होंने भी अभी तक उन सभी लेक्चर्स को नहीं देखा है तो उन सभी लेक्चर्स को जाकर आप प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। तो चलिए बच्चे वीडियो की ओर बढ़ते हैं। और वीडियो में बढ़ने से पहले आपको बता दें कि यह आपके मैथ्स के एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस स्टेज 1 के सेक्शन 2 में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और आपको बता दें कि इससे पहले जो हमने आपके परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन पे एक लेक्चर को दिया है, उसमें हमने आपको आपके जो फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन और एडिशन है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को करवाया है। इस वीडियो में आपको हम परमुटेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस को करवाएंगे कि परमुटेशन को हम कैसे डील करते हैं और परमुटेशन के रिलेटेड क्वेश्चंस को हम कैसे बनाते हैं। ठीक है, तो देखिए बच्चे, हमारा एक ही मकसद रहता है कि आपको क्वेश्चंस के थ्रू लगभग कंसेप्ट को सिखाया जा सके और वो हमसे यही हमेशा आपको हम सिखाने की कोशिश करते रहते हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा, एक एक पॉइंट को देखिएगा, ताकि क्या हो, जो क्वेश्चंस बनाने से पहले हम आपको कंसेप्ट सिखाते हैं उस कंसेप्ट को सीख सके, तो उस कंसेप्ट से रिलेटेड अगर आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे तो आप उसे आसानी से बना पाए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और वीडियो में बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे आपको कहा जा रहा है if P n, 4 is to P n, 5 is equal to 1:2, then आपको n का वैल्यू बताने हैं। तो देखिए ये जो आपका P n, 4 है इसे आप NP4 भी लिख सकते हैं। P n, 4 को जैसे हमने आपको सिखाया था कि पिछले वीडियो में कि अगर C क्या हो बच्चे, C n, R है तो इसे आप NCR लिख सकते हैं ना। तो सिमिलरली P n, अगर 4 है तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, NP4 लिख सकते हैं। और ये is to है तो is to का साइन देंगे, और ये NP5 हो गया और ये क्या हो गया 1:2 हो गया। तो इसे हम NP4 upon NP5, जैसे आपने is to यानी जो आपके अनुपात होते हैं उसे आप बटा में करके लिख सकते हैं, यानी डिवाइड में करके लिख सकते हैं। तो वही हमने यहाँ पे लिखा है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्या होता है बच्चे आपको कि NCR क्या होता है, NCR को हम n factorial upon n minus r का फैक्टोरियल इंटू are का फैक्टोरियल लिखते हैं। वहीं पर अगर NPR रहे तो इसे हम n factorial upon n minus r का फैक्टोरियल लिखते हैं। तो दोनों को हम अलग अलग लिखते हैं, दोनों को एक ही साथ मिला के आप हौच पौच नहीं कर दीजिएगा, दोनों को अलग अलग लिखिएगा क्योंकि दोनों की मीनिंग भी अलग अलग होते हैं। इसे देखिए इसका मीनिंग NCR का यूज कब होता है कि जब आपको कोई 4-5 आपको ऑब्जेक्ट दिया हो, जैसे 1 2 3 4 5 6, ये 6 ऑब्जेक्ट हमें दिए हुए हैं और इसमें से हमें कहा जाए कि 5 ऑब्जेक्ट को आपको चुनना है, तो उस 5 ऑब्जेक्ट को चुनने का तरीका होता है NCR से। NCR से हम चुनेंगे तो इसमें क्या कैसे चुनेंगे, 6C5 चुनेंगे। तो ऐसे करके हम आपको NCR का यूज करते हैं। लेकिन वहीं पे आपको ये 6 ऑब्जेक्ट आपको कहें कि कुछ आपको 1 2 3 4 ये 5 लेटर आपको दिए हुए हैं, इस 5 लेटर से आपको डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स बनाने हैं, डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स बनाने हैं इस पांचों आपके लेटर को कंबाइन करके। तो उस कंडीशन में हम NPR का यूज करते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे हम इसको यूज करेंगे और इस कंडीशन में हम आपको NCR को यूज करते हैं। तो दोनों का मतलब भी अलग होता है और दोनों का यूज करने का तरीका भी अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट जगहों पर होता है। तो इस पार्टिकुलर चीज़ों को आपको समझना है, तभी क्या होगा, कन्फ्यूजन क्लियर होते रहेगा। एक ही साथ मिला नहीं देना है और दोनों को अलग अलग लिखने का तरीका भी होता है, तो अलग अलग तरीके से उसे लिखना भी है। समझ में आ रहा है? चलिए यहाँ पे हम क्या करेंगे अब, चलिए यहाँ पे क्या करेंगे अब इसको तोड़ेंगे तो ये हो गया आपका, सॉरी ये क्या हो गया आपका, मार्कर थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। तो ये हो गया आपका n factorial upon क्या हो गया n minus 4 का फैक्टोरियल। इसे हम लिख सकते हैं n factorial और इंटू में ऊपर n minus 5 का फैक्टोरियल इक्वल टू क्या हो गया 1/2 हो गया। ये n factorial से n factorial cut गया और यहाँ पे हमें क्या बच रहा है, यहाँ पे हमें बच रहा है n minus 5 का फैक्टोरियल अपॉन क्या है n minus 4 का फैक्टोरियल इक्वल टू क्या है बच्चे 1/2 होता है। तो देखिए n minus 5 को हम n minus 5 रहने देंगे और नीचे वाले को क्या लिख सकते हैं हम हमेशा एक एक कम करके, जैसे आपका 5 फैक्टोरियल है तो इसे हम 4 इंटू 3 फैक्टोरियल लिखते हैं, एक एक कम करते जाते हैं, ठीक है। तो इसी आपके रूल पे हम इसी लिखेंगे n minus 4 को बाहर निकाल लेंगे और इसी लिखेंगे n minus 5 का फैक्टोरियल इक्वल टू 1/2। समझ में आ रहा है? तो उसी तरीके से हम यहाँ पे नीचे इसको तोड़ा है किस तरह से, जैसे 5 फैक्टोरियल को या फिर कहें आपको 6 फैक्टोरियल को हम कैसे लिखते हैं, 5 इंटू सॉरी कैसे लिखते हैं 6 इंटू 5 का फैक्टोरियल। तो उसी तरह एक बैक कर देते हैं और नेक्स्ट वाले को हम लिखते हैं। चलिए एक सेकेंड वीडियो पॉज करते हैं, थोड़ा सा आवाज़ आ रहा है बच्चे। चलिए ठीक है, तो ये हो गया हमारा। तो ये n minus 5 n minus 5 cut गया और ये हो गया आपका 1 upon n minus 4 equal to 1 upon 2, 1 upon n minus 4 is equal to 1 upon 2 हो जाता है। तो n minus 4 equal to 2 हो गया, तो n equal to क्या हो गया 2 प्लस 4 क्या हो गया 6 हो गया। तो n का वैल्यू क्या हो गया हमें 6 मिल गया। तो क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर 3। तो इस तरीके से क्वेश्चंस को बनाते हैं। बेहद ही सिंपल तरीका है क्वेश्चंस को बनाने का। फंडा आप लोग आपको NPR का फंडा अप्लाई करना है, इसे कैसे तोड़ते हैं और उसे अप्लाई करने के बाद बस आपको यहाँ पे जो फैक्टोरियल का फंडा होता है उसे आपको लगा देना होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे सिमिलरली उसी बेस्ड पे क्वेश्चन है, तो इसको आपको क्या करना है, खुद से बनाना है। इसको आपको खुद से बनाना है और बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। यहाँ पे हम आपको आंसर लिख देते हैं, इसका आंसर क्या होगा, आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1। क्या होगा, ऑप्शन नंबर 1 इसका आंसर होगा। तो इसको आपको खुद से ट्राई करना है। यहाँ पे आपको आर का वैल्यू निकालना है। बेहद ही सिंपल क्वेश्चन है, उसी लॉजिक पे उसी तरीके पे बनेगा जो क्वेश्चन हम यहाँ पे आपको दिए हैं। तो इसको आपको खुद से ट्राई करके आना है घर पे, और जो भी आंसर आएंगे आपको वो आप हमेशा कमेंट बॉक्स में जैसे बोलते हैं आपको कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ठीक है। वैसे इसका आंसर 1 है, हम आपको बता दिए हैं, तो आप कहिएगा कि हाँ सर हमसे ये बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको थोड़ा सा बना दें आपके लिए कि यहाँ पे p क्या है बच्चे, 9p5 plus 5 times of 9p4 equal to क्या हो गया 10pr। तो यहाँ से आपको r का वैल्यू फाइंड करना है। तो सिंपल क्वेश्चन है। तो 9 फैक्टोरियल अपॉन 9 में से 5 गया तो क्या होता है 4 factorial plus 5 into 9 factorial upon क्या हो गया बच्चे आपका 5 फैक्टोरियल, और ये क्या हो गया आपका 10 फैक्टोरियल अपॉन क्या हो गया 10 माइनस are का फैक्टोरियल, ठीक है।
चलिए ये समझ में आ रहा है आपको। यहाँ से क्या करेंगे, ये आप 10 फैक्टोरियल को, हम 10 फैक्टोरियल को एक सेकेंड थोड़ा सा यहीं पे हम क्या करते हैं, समय बचाते हैं अपना। इस 10 फैक्टोरियल को क्या करते हैं, 10 इंटू 9 का फैक्टोरियल लिख देते हैं। तो ये 9 फैक्टोरियल, ये 9 और ये 9 क्या हो गया, आपस में कट गया। तो यहाँ पे एक आपको लास्ट पॉइंट में हम आपको एक चीज़ बताएंगे, एक आपको क्या है तो आप रूल्स को बताएंगे, उसको आप दिमाग रखिएगा कि उस तरीके जब आपके सामने आए तो आप उसको कैसे सॉल्व करें, ठीक है। तो चलिए ये आपका 1/4 का फैक्टोरियल हो गया और ये क्या हो गया बच्चे आपका 5 टाइम्स ऑफ, ये आपका 5 बाहर आ गया और ये क्या हो गया 4 का फैक्टोरियल हो गया, ठीक है। लिख सकते हैं ना 5 फैक्टोरियल को 5 इंटू 4 का फैक्टोरियल, और ये आपका 10 हो गया और नीचे क्या हो गया 10 माइनस are का फैक्टोरियल हो गया, ठीक है। चलिए ये आपका हो गया। तो अब नेक्स्ट है क्या हमारा, अब हम नेक्स्ट इसे कैसे सॉल्व करेंगे, नेक्स्ट इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले तो क्या करते हैं हम, ये 5 से आपका 5 को हटा देते हैं, ठीक है। 5 से 5 को हटा देते हैं और जगह का कमी है थोड़ा, एक सेकेंड रुक जाइए, थोड़ी देर रुक जाइए। हाँ तो देखिए बच्चे क्या करेंगे, थोड़ा सा यहाँ पे क्या करेंगे हम इसको थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग लगाएंगे, क्या लगाएंगे उसे आपको बता दें कि ये जो हमने आपको लिखा है, तो यहाँ पे आपको जब भी इस टाइप का क्वेश्चन दिया जाए तो आपको यहाँ पे इस टर्म को हटाने पड़ते हैं। थोड़ा देर रुक जाइए ये, हाँ ठीक है। तो ये कुछ कुछ आ जा रहा था बीच बीच में। तो क्या होते हैं बच्चे यहाँ पे कि हमें जितने भी कांस्टेंट टर्म होते हैं उन सभी को हटा देते हैं और हम फैक्टोरियल को एक अदर फैक्टोरियल के बराबर लाते हैं। जब भी इस टाइप के क्वेश्चन पूछा जाए तो आप क्या कीजिए, सभी टर्म्स को हटा के फैक्टोरियल को किसी अदर फैक्टोरियल के बराबर लाइए, तो वहाँ से आपको क्या करना होगा, आपको जो भी वैल्यू को फाइंड करने के लिए कहा जा रहा है वो आप निकाल पाइएगा। तो देखिए हम कैसे करेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग लगाएंगे। यहाँ पे क्या करेंगे हम 1/4 फैक्टोरियल तो रहने ही देंगे, प्लस क्या है 5/5 का फैक्टोरियल, और ये क्या हो गया आपका 10/10 माइनस are का फैक्टोरियल। और हम अगर क्या करते हैं ऊपर 5 से गुना करते हैं और नीचे भी 5 से गुना कर देते हैं, ऊपर 5 से और नीचे भी 5 से गुना कर देते हैं अगर हम, तो ऊपर हो गया हमारा 5/5 का फैक्टोरियल हो गया नीचे, और ये क्या हो गया 5/5 का फैक्टोरियल, ठीक है। और ये आपका हो गया इक्वल टू 10/10 माइनस are का फैक्टोरियल, ठीक है। तो ये हो गया आपका, इसका एडिशन करेंगे तो क्या होगा बच्चे आपका, इसको एडिशन करेंगे अगर हम, तो ये हमारा हो जाएगा आपका 10/5 का factorial equal to 10/10 minus r का फैक्टोरियल। तो ये 10 से 10 कट जाएगा और ये हो जाएगा आपका 5 factorial equal to 10 minus r के फैक्टोरियल के। 5 फैक्टोरियल किसके इक्वल हो जाएगा 10 माइनस are के फैक्टोरियल के। तो इस कंडीशन में क्या होता है बच्चे आपका, दोनों साइड में जो फैक्टोरियल होते हैं वो क्या होते हैं बच्चे आपके हट जाते हैं। दोनों साइड में जो फैक्टोरियल होते हैं बच्चे वो आपके हट जाते हैं और क्या होता है आपका 5 फैक्टोरियल 5 बराबर हो जाता है किसके 10 माइनस are के। तो आर का वैल्यू क्या हो गया 10 माइनस 5 यानी 5। आर का वैल्यू क्या हो गया 10 माइनस 5 यानी 5, यानी आपका वैल्यू क्या हो गया ऑप्शन नंबर 2। आंसर क्या हो गया बच्चे आपका ऑप्शन नंबर 2 हो गया। तो देख रहे हैं कितने किसे बनाना है, इसको किस तरीके से बनाना है। तो थोड़ा सा आपको दिमाग का यूज करना है, आपको फैक्टोरियल के फैक्टोरियल के बराबर कर देना है कि ताकि इसके पीछे और इसके पीछे कोई कांस्टेंट ना बचे और आप क्या करें दोनों को आपस में इक्वेट कर सके। जब भी इस टाइप के होते हैं तो आपको दोनों फैक्टोरियल को आपस में इक्वेट आप कर सकते हैं। तो वही हमने किया है। तो इसके पहले आपको क्या करना पड़ेगा, कांस्टेंट टर्म को हटाना पड़ेगा। इससे पहले हमने इस 5 को अगर काट दिया था तो 5 को काट दीजिएगा तो ये 10 वाला वैल्यू हटेगा नहीं, और इसे हटाने के लिए थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, खुद से अरेंजमेंट करना पड़ेगा, ठीक है।
ये अच्छे क्वेश्चंस होते हैं, देखने में छोटे क्वेश्चन हैं लेकिन क्वेश्चंस अच्छे होते हैं। बच्चे यहीं पे फंसते हैं जहाँ पे हम आपको अभी तुरंत आपको जो काट के बताए थे आपको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The number of ways in which 5 boys and 5 girls can be arranged in a row so that no two girls are together. कहा जा रहा है कि कितने तरीके से 5 लड़के और 5 लड़कियां को अरेंज किया जा सकता है ताकि क्या हो, कोई भी दो लड़कियां एक साथ ना बैठे। कहा जा रहा है no two girls are together, यानी कोई भी दो लड़कियां एक साथ ना बैठे। तो ऐसे टाइप के क्वेश्चंस पूछा जाता है, तो आप हमेशा अल्टरनेट का अरेंजमेंट कीजिएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस में हम क्या करते हैं, सबसे पहले कहा जा रहा है क्या कि दो लड़कियां एक साथ नहीं बैठना चाहिए, तो हम बॉयज जो होंगे पहले बॉयज को हम बैठा देंगे। तो बॉयज B1 हो गया, B2 हो गया, B3 हो गया, B4 हो गया और B5 हो गया। तो ये हमने बॉयज़ को सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल बैठा दिया। तो हमारा सबसे नीचे स्टार्ट करेंगे, नीचे नंबर ऑफ वेज लिखेंगे। तो हमारा क्या होगा, यहाँ पे इस पांच लड़के को हमने बैठा दिया, तो इस पांच लड़के को अरेंज करने का कितना तरीका हो सकता है, इसको पांच लड़के को अरेंज करने का तरीका 5 फैक्टोरियल से हम अरेंज कर सकते हैं। जैसे मान लेते हैं सभी लड़के यहाँ यहाँ बैठे हुए हैं, तो हो सकता है कि कभी पांचवा लड़का यहाँ हो, तीसरा लड़का यहाँ हो, दूसरा लड़का यहाँ हो, चौथा लड़का यहाँ हो, तो ऐसा भी तो हो सकता है ना। तो इस टाइप से हम अरेंजमेंट करते हैं। तो कितने तरीके के अरेंज कर सकते हैं, तो जितने होते हैं आपको उसमें फैक्टोरियल का यूज कर दीजिए। जैसे 1 2 3 4 5 है तो 5 फैक्टोरियल, कितने तरीके से 5 फैक्टोरियल, और आप इसे कितने 5P5 भी लिख सकते हैं। अरेंजमेंट का यही होता है, जो आपके परमुटेशन होते हैं उसी से तो हम अरेंजमेंट करते हैं। तो 5P5 को लिखिएगा तो इसका वैल्यू 5 फैक्टोरियल नहीं आता है, तो आपको ऐसा नहीं लिखना है, उतना नहीं करना है, सिंपल 5 फैक्टोरियल लिख देना है। समझदार हैं आप, तो आपको क्या करना है, आपको 5 फैक्टोरियल से हम अरेंज कर सकते हैं बॉयज को। और नेक्स्ट क्या कहा जा रहा है कि अब हमें बच रहा है 5 लड़कियां, तो 5 लड़कियां को एक साथ नहीं बैठना चाहिए। तो एक साथ लड़कियां अगर दो लड़कियां एक साथ अगर नहीं बैठे तो ऐसा कब पॉसिबल हो सकता है, जब क्या हो लड़का और लड़कियां क्या हो अल्टरनेट बैठे, यानी जहाँ जहाँ खाली जगह है वहाँ वहाँ लड़कियाँ को अगर बैठा दे तो ऐसा कभी नहीं होगा कि दो लड़की क्या होगा आपका एक साथ बैठ पाएगी, ठीक है। तो देख लेते हैं कितना पोजीशन है, 1 2 3 4 5, यानी 6 पोजीशन है जहाँ पे हम आपके सभी आप पांचों लड़कियाँ को हम पांचों लड़कियाँ को 5 गर्ल्स को हम बिठा सकते हैं। तो यहाँ पे आपके 6 सीट है और 5 गर्ल्स है। तो सबसे पहले तो 6 सीट में से 5 सीट निकालने का कंडीशंस क्या होता है, हमने आपको सिखाया था कि आपको जैसे मान लीजिए 6 आपके हैं तो इसमें से 5 को लेने का तरीका क्या होता है, 6C5 होता है। तो उसी तरह यहाँ पे आपके 6 सीट है और लड़कियाँ 5 है, तो क्या करेंगे 6C5 कर देंगे। फिर क्या करेंगे, इतना ही पर बच्चे आंसर छोड़ देते हैं, तो क्या होता है उनका गलत हो जाता है। क्या होता है बच्चे, उनका आंसर गलत हो जाता है। तो गलत कैसे होता है आपको बता दें कि ठीक है आपने ये तो कर दिया कि लड़कियों को बैठा दिया, लेकिन लड़कियाँ को बैठाने के बाद भी हम लड़कियाँ को अरेंज भी तो कर सकते हैं। अरेंज कहने का मतलब हो सके कि लड़कियाँ G1 यहाँ बैठे, गर्ल्स 1 और गर्ल 2 यहाँ, गर्ल 3 यहाँ, गर्ल 4 यहाँ और गर्ल 5 यहाँ। हो सकता है कि गर्ल 5 यहाँ बैठ जाए, गर्ल 3 यहाँ बैठ जाए, गर्ल 2 यहाँ बैठ जाए। तो इस तरीके से अरेंजमेंट भी तो लड़कियाँ का हो सकता है। तो उस अरेंजमेंट को हम कितने तरीके से लिख सकते हैं, 5 लड़कियाँ हैं तो 5 फैक्टोरियल से, कितने तरीके से, 5 फैक्टोरियल से। तो आंसर हमारा ये हो जाएगा 5 फैक्टोरियल इंटू 6C5 into 5 का फैक्टोरियल। तो अब इसे हम कैसे लिख सकते हैं, 5 फैक्टोरियल का ये स्क्वायर हो गया और ये 6C5 को हम क्या लिखेंगे, 6C5 को, एक सेकेंड रुक जाइए, यहाँ पे क्या करते हैं, थोड़ा सा और अच्छे से लिखते हैं पहले। चलिए यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है। ये आपका 5 फैक्टोरियल हो गया और इसको हम लिख सकते हैं 6 फैक्टोरियल, और 6 में से 5 गया तो 1 का फैक्टोरियल इंटू 5 का फैक्टोरियल, और ये क्या हो गया आपका 5 का फैक्टोरियल पहले से है तो 5 फैक्टोरियल से 5 फैक्टोरियल कट गया और आंसर क्या होगा आपका 5 फैक्टोरियल इंटू 6 का फैक्टोरियल। ऑप्शन मैच कीजिए 5 फैक्टोरियल इंटू 6 का फैक्टोरियल। तो इतने नंबर ऑफ वे से क्या कर सकते हैं हम, बैठा सकते हैं लड़कियां और लड़का को सच that कि दो गर्ल्स क्या हो एक साथ नहीं बैठे हो, ठीक है। तो कैसे बैठाएंगे आपको, जब भी हो अल्टरनेट अरेंजमेंट जिसके बारे में कहा जा रहा है कि दो साथ ना बैठे तो बचा हुआ जो होंगे 5 बॉयज होंगे तो पहले 5 बॉयज को बैठा दीजिए, उनका अरेंजमेंट कर दीजिए 5 फैक्टोरियल से, और फिर बचे हुए सीट्स जो होंगे उस सीट्स में से जितने लड़कियां दिए गए हों उसका कॉम्बिनेशन निकालिए और फिर जितने लड़कियां हैं उसका आप अरेंजमेंट कर दीजिए, ठीक है। तो ऐसे हम बनाते हैं इस क्वेश्चन को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। देखिए इसी टाइप से एक और क्वेश्चन आपको दिया गया है, सेम ही क्वेश्चन है लेकिन थोड़ा सा यहाँ क्या है आपको ब्रेन का यूज करने होते हैं। जो आपको मेथड सिखा रहे हैं उस मेथड से आप इस क्वेश्चन को बनाइएगा तभी आपको क्या होगा सही प्रॉपर वे से बन पाएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। The number of ways in which 5 boys and 5 girls can be arranged so that no two rows girls and no two boys are together। यानी कहने का मतलब कितने नंबर यानी कितने तरीका से हम 5 लड़के और 5 लड़कियां को अरेंज कर पाएंगे सच that कि दो लड़कियां, ना ही दो लड़कियां और ना ही क्या हो बच्चे, ना ही दो बॉयज़ क्या हो एक साथ बैठे, ना ही दो लड़कियां और ना ही दो बॉयज़ आपके एक साथ बैठे, ठीक है। तो चलिए ऐसे कंडीशंस में क्या होता है बच्चे आपका, जब दोनों के बारे में कह दिया जाए कि ना ही लड़के ना ही लड़कियां, ना ही लड़के ना ही लड़कियां, तो क्या करेंगे हम थोड़ा सा यहाँ पे क्या करेंगे हम थोड़ा सा ब्रेन का यूज करेंगे, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे और कैसे इस क्वेश्चन को बनाएंगे उसको आपको सिखा दे कि यहाँ पे दो केस हो जाते हैं, ना ही लड़के और ना ही लड़कियाँ एक साथ बैठे, तो इसके लिए यहाँ पे क्या होता है बच्चे आपके दो केस हो जाते हैं, ठीक है। क्या होते हैं बच्चे, ऐसा दो कंडीशंस यानी दो तरीके से हो सकता है कि हमारे ना ही लड़कियां एक साथ बैठे और ना ही लड़के एक साथ बैठे, ऐसा दो कंडीशन हो सकता है। तो कौन सा कौन सा कंडीशन होगा, तो पहला कंडीशन होगा जब हमारा फर्स्ट पर्सन यानी पहला पर्सन जो होगा वो क्या होगा, first person is a boy, यानी पहला पर्सन हमारा लड़का होगा, यानी सबसे पहले सीटिंग अरेंजमेंट में पहला पर्सन में जो हमारा लड़का बैठेगा। तो देखिए कैसे बैठेगा आपको ये सिखा दे, इस प्रॉपर वे को समझिएगा तो आपको क्वेश्चंस आसान लगेंगे। यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन में डिफरेंट डिफरेंट तरीके से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, जैसे 5 बॉय 3 लड़कियाँ 3 लड़के 5 बॉय, कुछ भी बना सकते पूछ सकते हैं, या नंबरिंग चेंज करेगा मेथड वही रहेगा। क्वेश्चन याद रखिए कि उस क्वेश्चन में कहना चाहिए कि no two girls and no two boys are together, ठीक है, नो टू गर्ल्स ना ही दो लड़के ना ही दो लड़कियां एक साथ बैठनी चाहिए। तो फर्स्ट पर्सन हमारा बॉय होना चाहिए, तो B1 पहले होगा, फिर क्या होगा G1 होगा, फिर B2, फिर G2, फिर क्या होगा B3, फिर G3, फिर B4 क्या हो, फिर G4, फिर B5, फिर क्या होगा बच्चे आपका G5। ये कंडीशन हो सकता है। इसी तरीके से ना बच्चे कि पहले में हमारा लड़के बैठे, ठीक है। दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है, केस टू हमारा हो सकता है बच्चे आपका केस टू, इसको हम सॉल्व करेंगे पहले इसे हम समझ ले केस टू को। केस टू में हमारा हो सकता है बच्चे कि फर्स्ट पर्सन जो होगा बच्चे, फर्स्ट पर्सन is a क्या हो आपका गर्ल हो, फर्स्ट पर्सन is girl, पहली जो व्यक्ति होगा, पहला जो पर्सन होगा सीटिंग अरेंजमेंट में वो क्या होगा, एक लड़कियां होगी। तो तब क्या होगा? देखिए यहाँ पे 5 के बाद कोई बच्चे बच ही नहीं रहे कि आगे हम इसको भरे, इसके कारण यहाँ पे इसको एंड करिए हैं। समझ में आ रहा है? चलिए ये क्या है आपका फर्स्ट पर्सन, अगर हमारी लड़कियां हो तो क्या होगा, G1 होगा, B1 होगा, G2 होगा, B2 होगा, G3 होगा, B3 होगा, क्या होगा फिर G4 होगा, B4 होगा, G5 होगा, फिर क्या होगा B5 होगा। तो इस दो तरीके से यानी दो केसेस हमारे पॉसिबल हो सकते हैं जब जिस कंडीशन में हमारी ना ही दो लड़कियां और ना ही दो लड़के एक साथ बैठे। जब एक का बात करें तो पिछले वाले क्वेश्चंस को जो हमने सिखाया है इस वे को अप्लाई करें, ठीक है। लेकिन जब आपको दोनों का बात करें कि ना ही लड़कियां ना ही लड़के, दोनों में से कोई भी एक साथ नहीं बैठना चाहिए, तो आप क्या करेंगे, आप इस वे का, इस मेथड का अप्लाई करेंगे। यहाँ पे दो केसेस को लगाएंगे, पहले केसेस में सबसे पहले में लड़के बैठेंगे और दूसरे केसेस में सबसे पहले लड़कियाँ बैठेंगी, ठीक है। चलिए ये दोनों केस हो गया। अब पहले वाले केस को अरेंज करने का कितना तरीका हो सकता है, तो हम क्या करेंगे, हमारा सीट को अब इधर उधर नहीं करना है, इसमें हमें कोई सीट को नहीं चूज करना है। देखिए यहाँ पे सीट आपको दिख रहा होगा कि एक सीट तो बचे जा रहा है, तो इस सीट में कोई लड़के या कोई लड़कियाँ नहीं बैठेगी। क्यों? क्योंकि कोई आपको एक्स्ट्रा लड़कियाँ लड़के बचे ही हुए नहीं है। 5 बैठे थे लड़कियाँ और 5 लड़कियाँ, देखिए आपको 5 लड़के और 5 लड़कियाँ दी गई थी, तो हमने सभी को अरेंज कर ही दिया, तो बचे कहाँ, कोई बच ही नहीं रहा है कि यहाँ पे कोई बैठे, ठीक है। तो हमारा क्या होगा, वो जो आपका कॉम्बिनेशन का यहाँ पे नहीं लगेगा, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ अरेंजमेंट होगा, क्या होगा, लड़के और लड़कियां का अरेंजमेंट होगा, तो जो जिस पोजीशन में है उसी पोजीशन में उनका अरेंजमेंट होगा। देखिए जैसे लड़कियां कितने हैं, 1 2 3 4 5 लड़कियां हैं, तो इसको अरेंजमेंट 5 फैक्टोरियल से कर सकते हैं। लड़के कितने हैं, 1 2 3 4 5 लड़के हैं, तो इसे हम 5 फैक्टोरियल से अरेंजमेंट कर सकते हैं। तो 5 फैक्टोरियल इंटू 5 फैक्टोरियल क्या हो गया आपका, 5 फैक्टोरियल का स्क्वायर हो गया, ठीक है। सिमिलरली नीचे वाले के लिए केस 2 के लिए हमारे जो जैसे हैं, यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा आदमी तो बैठ नहीं सकता है क्योंकि कुछ बचा ही हुआ नहीं है अब, ठीक है। तो सिर्फ अरेंजमेंट होगा, तो लड़के को 5 तरीका से और लड़कियां को 5 तरीका से। ये क्या हो गया आपका 5 फैक्टोरियल का होल स्क्वायर, 5 फैक्टोरियल का होल स्क्वायर, ठीक है। तो अब क्या करेगा, हमारा जो आंसर होगा, ये क्या होगा हमारा आंसर बच्चे, हमारा आंसर कह सकते हैं आप टोटल क्या होगा ways, total number of ways कितना हो गया, 5 फैक्टोरियल का स्क्वायर, 5 फैक्टोरियल का स्क्वायर प्लस क्या हो गया आपका, एक सेकेंड रुक जाइए, जगह का कमी हो रहा है तो हम क्या करेंगे थोड़ा सा इरेज कर देंगे, ठीक है। हम थोड़ा सा इरेज कर देंगे, इसको मिटा देते हैं। चलिए क्या हो गया हमारा टोटल नंबर ऑफ वेज कितना हो गया आपका बच्चे, टोटल नंबर ऑफ वेज अब कितना हो गया, पहले वाले के लिए कंडीशंस के लिए 5 फैक्टोरियल का स्क्वायर, दूसरे केस के लिए 5 फैक्टोरियल का स्क्वायर, तो क्या हो गया आपके 2 इंटू 5 फैक्टोरियल का स्क्वायर, तो क्या हो गया 2 इंटू 5 फैक्टोरियल का स्क्वायर, यानी ऑप्शन नंबर 1। तो इस तरीके से क्वेश्चंस को बनाएंगे। तो बच्चे क्या करते हैं, इस क्वेश्चन को गलती क्या करते हैं, उनका आंसर आ जाता है 2 इंटू क्या होता है, इनका आंसर आ जाता है क्या बच्चे, 2 into 5 factorial into 6 factorial. पहले वाले की तरह जैसे सोचते हैं कि पहले गर्ल्स को हमने 5 इंटू 6 फैक्टोरियल से अरेंज किया, फिर दूसरी तरह दूसरे बॉयज को भी उसी तरीके से अरेंज कर देंगे, इसको क्या करेंगे दोनों को ऐड कर देंगे, तो वहाँ पे क्या होगा आपका आंसर गलत हो जाएगा। क्या होगा आपका आंसर गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो आपका कॉम्बिनेशन का यूज नहीं हो पा रहा है, यहाँ पे आपको अरेंज करने का सीट जरूरत ही नहीं पड़ रहा है, जितना लड़का है जितना लड़कियाँ हैं उनको एक साथ बिठा दे रहे हैं तो फिर नेक्स्ट आपको सीट बच ही नहीं रहा है। तो ऐसे वाले क्वेश्चंस को आप इस प्रॉपर वे से अपनाइएगा, ठीक है, इस प्रॉपर मेथड से बनाइएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को यहीं पर रखते हैं। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई भी आपको प्रॉब्लम होता है, कोई भी क्वेरी होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, हम आपके सभी क्वेरी को रिजॉल्व करेंगे, आपके सभी कमेंट का जवाब देंगे और देते भी हैं। जो बच्चे हमसे पढ़ रहे हैं वो सभी उनको पता होता है, ठीक है। तो चलिए अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें जरूर बताइएगा। तो thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।